आप से और क्या चाहिए धन दौलत की कोई कीमत नहीं है मरी मा ये संसार के लोग जो पैसों के लिए भाग रहे हैं आजकल आप सब लोग पैसों के बीचे भाग रहे हैं इसलिए आपको पैसा बड़ा लगता है कुछ लोग तो पैसे कोई माई बाप मानते हैं हमारे भारत में पैसों को महत्व कभी दिया ही नहीं था भगवान करें आपके पास खुब पैसा हो लेकिन हमारे यहां मन पैसे में लगाने के लिए नहीं कहा जाता मन हमारे यहां के राजाओं का इतिहास मिलता है कि जब भगवान आप राज गद्धी पूरी कर लें आप अपना कारे पूरा कर लें तो आप लोग अपने पुत्र को राजा बनाकर और आप अपना मन भगवान में लगाकर जंगल के लिए जंगल की अत्रा पर निकल जाएं है ना, भगवान में मन लगाने को स्रेष्ठ कहा गया है, व्यक्ति विसेश में मन लगाने को स्रेष्ठ नहीं कहा गया, किस में मन लगाना है, बस ठीक है बेटा, किनारे बैठ जा बेटा, जहां आप बैठे तो वहां भी सुन पड़ रहा जा आपको, बैठ जा बेटा, सुन बैठो, वहीं बढ़ जो, सुन लो, यहीं बढ़ जा, बढ़ जा, बैठो, सुन रहे हैं सब लोग, आप भी सुन लो, प्रश्णों त्री सात बजे होगी, पूछ लेना, अभी टुपईट आप सुनो, तो, भगवान, अपने, आपको देना चाहते हैं, भगवान किसे देना अपने आपको, क्या आप भगवान को लेने की काबलियत रखते हैं, इसलिए, चित्र केतू की बहुत सारी पत्निया होने पर भी, जब पुत्र नहीं हुआ, संत क्रिपा से पुत्र हुआ, पर वो पुत्र, पांच साल वाज जब चला गया, तो राजा रोए, कई बार आप रोते हैं कि फला नहीं चले गए, देखो संसार का नाम है म्रत्यू लोक, यहां आदमी पैदा किसलिए होता है, बोलो, मैया, यहां आदमी पैदा किसलिए होता है, मरने के लिए, और आप लोग डर दरते हो, मर ना जाए महराज, हम मर ना जाए, चित्र केतू के, पुत्र की म्रत्यू हुई तो रोए, नारज जी ने कहा, राजन क्यों रो रहें, और नारज जी ने दिप ज्यान दिया, वही चित्र केतू व्रत्ता सुर्वने आज उध्धार हुआ, एक वार भगवान प्रहलाद जी के लिए, खंबा चीर कर प्रगट व जब जब धर्म की हानी होती है, अधर्म बढ़ता है, तब तब भगवान को अवतार लेकर धर्ती पर आना पड़ता है, एक वार, हिरन कशपू के पुत्र नाम है प्रहलाद, प्रहलाद जी बहुत छोटे से थे, पांच वर्स के, और हिरन कशपू जब तपस्या करके आया, और देखा कि प्रहलाद बच्पन से ही नारायन, नार स्रश्टी के पाल नहार हैं, वही सब कुछ है, हिरन कशपू ने पढ़ने के लिए भेज दिया, अपने पुत्र को, कहां पढ़ने गए प्रहलाद जी, हिरन कशपू विश्व विद्याले, संदा मर्क वहाँ उनको पढ़ाने वाले गुरू जी थे, प्रहलाद जी पढ़ाई कितने प्रकार की होती है, सिक्षा कितने प्रकार की होती है, आज देखो आप सब पढ़े लिखे हैं, बड़ी बड़ी डिग्री धारी आप लोग हैं, कितने प्रकार की सिक्षा होती है, चार प्रकार की, कौन कौन सी, पहली सिक्षा धर्म की, दू चार सिक्षाइं होती हैं जिसमें आज कल के बच्चों को आपके बच्चों को स्कूलों में कौन सी सिक्षा पढ़ाई जाती है जोर से इन चारों में आपके बच्चों को कौन सी सिक्षा पढ़ाई जा रही है धार्म अर्थ काम मोक्ष में क्या पढ़ाया जारा बच्चों को जोर से जोर से केवल अर्थ अर्थ मतलब पैसा जब की सिक्षा तब तक अधूरी है जब तक चारों सिक्षा ना हो चार सब्जेक्ट हैं आज कल के बच्चे कितना भी पढ़ लिख जाएं लेकिन पढ़ने के बाद वो नौकर ही बनना चाहते हैं हम नौकरी कर लें महराज हमारी भी नौकरी लग जाए पढ़ लिख गए हैं तो वो पढ़ लिखकर भी आज कल की सिख्छा नौकर ही बना रही है इसलिए नौकर जादा है मालिकों की कमी होगी क्योंकि कोई मालिक नहीं बनना चाहता सब नौकर बनना चाहते